अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो सुबह का नाश्ता पानी हो चुका है, अब हम जा रहे हैं लंच का खाना बनाने। तो टाइम हो रहा है एक बज गया है, चलो फटाफट से खाना बना लेते हैं। और यहाँ हमज़ा लोग को देखो,
बच्चे भी हमारे नहा धो के रेडी हैं। ये है हमज़ा, हमज़ा हमारा भी रेडी है और ये भी खेल रहे हैं। तो हम जा रहे हैं फटाफट से, और ये तो अपने मेकअप से ही खेलते हैं। और हम जा रहे हैं फटाफट से खाना बनाने। हमज़ा रोना नहीं, ठीक है।
फ्रेंड्स, मैंने चिकन को मंगा लिया था और उसे अच्छे से धुल कर रख दिया था। और यहाँ मैं आप लोगों को अपना किचन दिखा रही हूँ। थोड़ा सा मुझे ना वीडियो जब मैं बनाती हूँ तो मुझे थोड़ा सा मैसी मैसी लगता है, इस वजह से मैं सोच रही हूँ क्यों ना अपने किचन का मेकओवर करा जाए।
देखो कैसे बनाऊँ वीडियो, इनको देखो कितना रो रहे हैं, बस गोद ले लो, बहुत परेशान करते हो मुन्ना तुम।
और फ्रेंड्स, पता है मैं यहाँ पर क्यों रो रही हूँ? क्योंकि आज मेरे हमज़ा ने मुझे बहुत परेशान किया। और मैं यहाँ प्याज काटने की वजह से नहीं रो रही, सच में रो ही रही थी क्योंकि उसने इतना परेशान किया मुझे ना, उसने खाना ही नहीं बनाने दिया, कुछ भी नहीं करने दे रहा था, बस बोल रहा पास में बैठो और मुझे गोदी लो। इसके बाद मेरे हस्बैंड आ गए और वो लंच में खाना खाने मतलब बाहर ना ही लेके जाते हैं ना ही बाहर खाते हैं, वो घर पर आते हैं, दो बजे खाना खाने घर पे आते हैं। तो मुझे मतलब एक बजे तक मैं खाना बना लेती हूँ, पर आज एक बज गया था, उसने कुछ भी नहीं करने दिया। फिर जब वो आए तभी मैंने जल्दी फटाफट से खाना बनाया और साथ में ही उन्होंने ही ये इतनी वीडियो शूट कर दी, तो ये वीडियो मतलब बन गई। तो मैं यहाँ पर चिकन बना रही, तो मैंने यहाँ पर चिकन को पहले फ्राई कर लिया था, फिर इसके बाद मैंने चार छोटे साइज़ के प्याज ले लिए और अदरक लहसुन इन सब का मिला के पेस्ट बना लिया। मुझे जल्दी बनाना था तो मैंने फटाफट से ऐसे ही बना लिया। और आजकल ना प्याज काटो ना तो बड़ा काला काला से अजीब सा निकलता है, तो मैंने प्याज को धुला तो उसमें बहुत गंदा निकला, फिर मैंने प्याज को पीस लिया। और फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने अपना सेटअप बना रखा था कि मैं यहाँ पर वीडियो बनाया करूँगी, पर यकीन मानना मैंने यहाँ पर मुश्किल से एक दो वीडियो ही बनाई, इसके बाद मैंने एक भी वीडियो नहीं बनाई। बस खुजली होती है, ये करना है वो करना है। यकीन मानना मैं डेली वीडियो बनाने के लिए सोचती हूँ कि मैं डेली आप लोगों के साथ एक ब्लॉग शेयर करूँ, मैं डेली थोड़ा मतलब एक टाइम का तो ब्लॉग बना ही लूँ, पर नहीं हो पाता क्योंकि मुन्ना इतना परेशान करता है कि कैमरा सेट करने में टाइम लगता है। फिर जब मुन्ना रोने लगता तो ये लगता फटाफट से खाना ही बना दो, वीडियो वीडियो ना बनाओ। पर मैं कोशिश करूँगी और दो चार महीने बाद कि मैं डेली आप लोगों के साथ एक वीडियो शेयर करूँ। और वो अगला वीडियो जो मैंने से, शेयर किया था ना, उसमें मैंने एक गलती की थी कि मुन्नी मेरी जाती है, हुमैरा जाती है साढ़े आठ बजे, पर मुझसे बार बार वो साढ़े सात बजे, वो उसका स्कूल साढ़े सात बजे है, मैं साढ़े सात बजे उठती हूँ। तो बस मैंने यहाँ पर मिस्टेक कर दी। अब मैं डेली वीडियो अगर बनाऊँगी तो वो ना आदत हो जाएगी। तो अभी मुझे आदत तो है नहीं ब्लॉगिंग व्लॉगिंग करने का, कोशिश कर रही हूँ कि अच्छे से कर लूँ। तो मैंने यहाँ पर चिकन को तो फ्राई करके निकाल लिया। इसके बाद मैंने जो पेस्ट बनाया था ना प्याज का, मतलब पहले तो मैंने सूखे खड़े गरम मसाले डाले, इसके बाद उन्हें हल्का सा सौटे कर लिया, फिर मैंने प्याज को डाला, उससे हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने दिया, फिर अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया और फिर ये मसाले, सूखे मसाले, धनिया, हल्दी, मिर्च पाउडर और गरम मसाला और जीरा पाउडर, ये मैंने डालकर और इसमें मसाले में बंद ढक के मैंने दो से तीन मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ दिया, मतलब मसाला अच्छे से भुन जाए। और मसाले को हमने जब तक भुना है जब तक मसाले से तेल अलग ना हो जाए। तो यहाँ पर जब मसाले से तेल अलग हो गया है तभी हमने उसमें चिकन को डाला है। तो मैं ब्लॉग भी बना रही हूँ और साथ में रेसिपी भी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, जैसे मैं बनाती हूँ। मैं चिकन ना बिल्कुल आसान तरीके से बनाती हूँ, मतलब ज़्यादा ये खटरोक नहीं करती हूँ। बनाती हूँ तो हूँ अलग-अलग तरीके से भी बनाती हूँ, पर आज जल्दी थी तो मैंने ऐसे ही बना लिया। फिर मैंने यहाँ पर रोटी डाल ली है, सब्जी को मैंने एक साइड बनने के लिए रख दिया था और फटाफट से रोटी डाल ली क्योंकि मैं बहुत लेट हो गई थी आज। फिर भी हमने वैसे दो बजे खाना खाते हैं, आज हमने ढाई बजे खाना खाया था। और साथ में मैं ब्लॉग बना रही हूँ, पर पता नहीं मुझे लगता है कि आप लोगों को पसंद आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो अगर ब्लॉग आपको पसंद आया है तो प्लीज़ एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर किया करें, जिससे मुझे लगा करे कि हाँ चलो मेरे कुछ तो व्यूवर्स को पसंद आ रहा है। तो यहाँ पर हमारा चिकन भी बनकर तैयार है और आप देख सकते हो ज़्यादा मैंने ग्रेवी नहीं रखी है, बस थोड़ा सा ही पानी डाला था और थोड़ी देर पकाने के बाद हमने गैस को बंद कर दिया। और अब हम जा रहे हैं खाने के लिए। तो और आप लोग वीडियो को पूरा देखें क्योंकि हमने ना बच्चों की बहुत सारी शॉपिंग की है, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। और यहाँ पर मैं आप लोगों को मतलब चिकन टेस्ट करके बता रही हूँ कि कैसा बना, तो बहुत ही अच्छा बना था। और इसके बाद हम सब ने खाना खाने के बाद ना, अच्छा किसी किसी खाना खाने के बाद मीठा खाने की क्रेविंग होती है, तो मेरा देवर ना सोन पापड़ी लाया था, मतलब तो फिर मैंने यहाँ पर खाना खाने के बाद सोन पापड़ी खाई और हुमैरा ने भी खाई। और हमज़ा तो हमारे सोन पापड़ी खा नहीं रहे थे क्योंकि उनको मीठा से पता नहीं कैसे एलर्जी सी हो रही थी। वो अब खाता ही नहीं, केला भी निकाल देता, उसे केला खिलाओ ना तो वो भी निकाल देता। और यहाँ पर हम सब ना घर से बाहर निकल गए थे। यहाँ पर हम लोग ना छः बजे निकले थे। खाना ना खाने के बाद थोड़ा सा आराम किया और छः बजे निकले। और जब हम गए थे ज़्यादा भीड़ नहीं थी। हमें लेने थे बच्चों के कपड़े और नीचे बड़ों के थे तो हमें बच्चों की शॉपिंग करनी थी। इस वजह से हम आ जाते हैं ऊपर। तो ऊपर देखते हैं बहुत ही भीड़ लगी हुई थी क्योंकि नीचे तो नहीं थी, हमने सोचा ऊपर भी नहीं होगी, पर ऊपर बहुत ज़्यादा भीड़ थी। तो हमने यहाँ पर बच्चों के फटाफट से कपड़े ख़रीद लिए क्योंकि हमें बच्चे परेशान कर रहे थे तो हम वीडियो भी नहीं बना पा रहे थे। फिर भी हमने थोड़ी बहुत मतलब वीडियो ले ली थी, वीडियो की क्लिप थोड़ी बहुत ले ली थी। यहाँ पर सर्दियों के कपड़े भी आ गए हैं, आप देख सकते हैं कितने अच्छे अच्छे मतलब बहुत अच्छा कलेक्शन था। तो यहाँ पर हमने थोड़ी बहुत तो वीडियो ले ली है और हमने यहाँ पर कपड़े बहुत सारे लिए हैं, आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर पा रहे हैं। और ये लड़कियों के कपड़े थे, ये आप लोग जैकेट देख सकते हैं और ये सूट मुझे बहुत ही पसंद आया। फिर इसके बाद हम चले जाते हैं पाँच से दस साल के बच्चों के मतलब सेक्शन पे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं बहुत अच्छी अच्छी टी शर्टें आई हैं गरम। फिर हमने उनमें से एक हुमैरा के लिए एक टी शर्ट ली है और यहाँ पर हम दिखा रहे हैं थोड़े बहुत कि ये देखो ये हमने लिए हैं। फिर इसके बाद हम चले जाते हैं नीचे। ये हमज़ा हम्माद के कपड़े हैं। ये मतलब मेरे हस्बैंड की दोस्त की अम्मी और भैया भाभी थे। हम लोग साथ ही रहते हैं। तो हम लोग साथ ही कपड़े ख़रीदने भी गए थे। इसके बाद हम नीचे चले आते हैं क्योंकि अम्मी को लेना था कप। तो कप के लिए आ जाते हैं। यहाँ पर बहुत सारे मतलब बहुत अच्छे अच्छे सामान लगा था मतलब। और हम लोगों को तो पता ही है, जहाँ भी जाओ सारी चीज़ ज़रूरत की निकल आती है, ये भी लेना, वो भी लेना। फिर भी हमने यहाँ पर मतलब बर्तन में से कुछ भी नहीं लिया, ज़्यादा सामान नहीं लिया, बस अम्मी ने ये कप लिए थे। शायद मैंने कुछ नहीं लिया था। और यहाँ पर मुझे ये छोटा सा कप पसंद आ रहा था, पर हुमैरा के लिए मैंने एक ले रखा था। और अब हम आ गए हैं घर तो हमने जो जो भी लिया था वो आप लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं। तो यहाँ पर हमने तीन पर्स लिए थे, एक पर्स हमें टू नाइन्टी नाइन का मतलब एक रुपये कम तीन सौ रुपये का एक पर्स था। और अब आ जाते हैं बच्चों की शॉपिंग पर। तो हमने बच्चों के यहाँ पर बहुत सारे कपड़े लिए थे क्योंकि अब हल्की हल्की सर्दियाँ आ गई तो हमने यहाँ पर मतलब टी शर्टें ज़्यादा ली थी। तो हमज़ा की पहली सर्दी है तो हमें यहाँ पर हमज़ा के लिए बहुत ही कपड़े लेने थे तो हमने यहाँ पर नौ दस टी शर्टें मतलब सूट नौ दस सूट मुन्ना के ले लिए थे। और यहाँ पर हमें बहुत अच्छा ऑफ़र मिल गया था। जब हम गए थे ना तो एक घंटे के लिए उन्होंने सत्तर परसेंट ऑफ़ पर मतलब एक घंटे के लिए सत्तर परसेंट ऑफ़ कर दिया था कुछ कपड़ों पर। तो हमने वहाँ से फटाफट से ले लिए और कुछ सूट हमें छः सौ, सात सौ ऐसे भी पड़े हैं कुछ सूट। तो वो भी आप लोगों को दिखा दिए और आप लोग कमेंट करके बताना कि हमारे बच्चों के कपड़े कैसे लगे, हमें तो बहुत प्यारे लगे और आप लोग भी कमेंट करके बताना।
और हमज़ा की पहली सर्दी है तो इस वजह से मुझे हमज़ा के ज़्यादा कपड़े लेने था और हुमैरा की तो अगली साल के भी रखे थे तो इस वजह से मैंने हुमैरा के ज़्यादा नहीं लिए, बस ये वाली ही टी शर्ट हुमैरा के लिए ली।